नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKAAKSH TUTORIALS पर। मैं हूं गौरव। इस वीडियो में हम सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करेंगे और यह हमारी सामान्य अध्ययन की जो सीरीज EKAAKSH TUTORIALS पर चल रही है महत्वपूर्ण प्रश्नों की, उसका अगला भाग है, अर्थात भाग 19। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो से लाभ होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कीजिए और EKAAKSH TUTORIALS को आप सब्सक्राइब कीजिए। और यदि किसी प्रश्न के उत्तर में कोई त्रुटि आपको नजर आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर उसका सही आंसर आप बता सकते हैं। और EKAAKSH TUTORIALS चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है सामान्य अध्ययन की, current affairs की, history के आ, कुछ वीडियोस हैं प्लेलिस्ट के माध्यम से उपलब्ध हैं उसमें। और इसके अलावा वन लाइनर क्विज जो है उसकी भी प्लेलिस्ट इसमें चैनल पर उपलब्ध है। आप इन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का इन सभी वीडियोस के और प्लेलिस्ट के माध्यम से लाभ उठा सकते हैं। और bank exams के लिए डेटा इंटरप्रिटेशन की वीडियोस जो है उपलब्ध हैं प्लेलिस्ट के माध्यम से। और इसके अलावा पिछले वर्षों में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्न भी जो है वीडियो के माध्यम से महत्वपूर्ण प्रश्न जो पिछले वर्षों में पूछे गए हैं bank exams में bank exams में वो भी जो है उपलब्ध हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, टैवर्नियर किस देश का यात्री था एवं किस मुगल शासक के शासनकाल में भारत आया? तो इसका आंसर है कि टैवर्नियर फ्रांसीसी यात्री था। यह फ्रांस देश से संबंधित था, फ्रांस देश का निवासी था और शाहजहां के शासनकाल में भारत आया। ओके, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर टू, हुमायूं ने चित्रकार अब्दुल समद को कौन सी उपाधि प्रदान की? तो अब्दुल समद जो चित्रकार था, ये हुमायूं के शासनकाल में एक जो है फेमस और प्रसिद्ध चित्रकार था और इसको हुमायूं ने सीरी कलम की उपाधि प्रदान की थी। कौन सी उपाधि? सीरी कलम। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री, दीवाने रसालत नामक विभाग का क्या कार्य था? तो दीवाने रसालत नामक विभाग जो था वह विदेश नीति के कार्यों से संबंधित था। विदेश आ, विदेशी जो मामले थे उनको जो है देखने का, संभालने का काम इस विभाग का था, दीवाने रसालत। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर फोर, भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में फैलाने का श्रेय किसको दिया जाता है?
तो इसका श्रेय दिया जाता है रामानंद को, ओके। और दक्षिण भारत में जो भक्ति आंदोलन था उसको प्रारंभ करने का श्रेय जो जाता है वो रामानुज को जाता है। किसको? रामानुज को। और वहाँ से दक्षिण भारत में, उत्तर भारत में, दक्षिण भारत से भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में फैलाने का जो श्रेय है वो रामानंद को दिया जाता है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर फाइव, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक संकीर्णन किस नदी के किनारे प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर है घग्गर नदी। कौन सी नदी? घग्गर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हड़प्पा सभ्यता में युगल समाधान के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इसके जो प्रमाण हैं वो लोथल से प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? लोथल। अगला प्रश्न देखते हैं हम, किस हड़प्पा पुरास्थल से वक्राकार ईंटें प्राप्त हुई हैं? वक्राकार ईंटें जो प्राप्त हुई हैं वो चन्हुदड़ो स्थान से प्राप्त हुई हैं। यह एक हड़प्पा कालीन स्थल है, हड़प्पा कालीन पुरा स्थल आप कह सकते हैं, ठीक है। और यह मोहनजोदड़ो जो पुरा स्थल है, हड़प्पा कालीन प्रसिद्ध पुरा स्थल है मोहनजोदड़ो, उससे दक्षिण दिशा में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, पक्की मिट्टी, पक्की मिट्टी की बनी हुई हल्की प्रतिकृति कहाँ से प्राप्त हुई है? पक्की मिट्टी की बनी हुई हल्की प्रतिकृति, तो यह प्राप्त हुई है बनावली से। कहाँ से? बनावली। यह भी हड़प्पा कालीन पुरास्थल है और यह कहाँ पर है? यह है हरियाणा में, हरियाणा के हिसार जिले में यह जो है स्थित है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सातवाहन वंश का सबसे प्रतापी शासक किसको माना जाता है? तो सातवाहन वंश का सबसे प्रतापी शासक गौतमी पुत्र शातकर्णी को माना जाता है। किसको? गौतमी पुत्र शातकर्णी को। ओके, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर टेन, मत्त विलास प्रहसन किसकी रचना है या इसके रचयिता कौन है? ठीक है, मत्त विलास प्रहसन के, तो इसके रचयिता है महेंद्र वर्मन प्रथम। ठीक है, महेंद्र वर्मन प्रथम, ये किस वंश से संबंधित है? पल्लव नरेश, पल्लव वंश के शासक थे ये महेंद्र वर्मन प्रथम, और इन्होंने इस नाटक की रचना की थी। यह एक नाटक है, संस्कृत भाषा में जो है यह नाटक है Mattavilas Prahasan. Okay, question number eleven, Bombay Chronicle के संस्थापक कौन थे? ठीक है, अब ये मॉडर्न इंडिया से history से, मॉडर्न history से क्वेश्चन है। बॉम्बे क्रॉनिकल के संस्थापक थे फिरोज शाह मेहता। कौन थे? Firoz Shah Mehta. Question number twelve, वर्ष 1921 में कांग्रेस के अहमदाबाद अधिवेशन के अध्यक्ष कौन चुने गए? तो इसके अध्यक्ष चुने गए थे सी आर दास। ओके, और लेकिन इसी प्रश्न को इस तरह से पूछा जाए कि अहमदाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, तो आंसर होगा हकीम अजमल खान। ठीक है, अध्यक्ष चुने गए थे सी आर दास, लेकिन अध्यक्षता की थी हकीम अजमल खान ने। क्यों? क्योंकि उस समय सी आर दास जेल में थे। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्रथम गोलमेज सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता की थी रैमजे मैकडोनाल्ड ने। रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। यह उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ठीक है, और उद्घाटन किसने किया था प्रथम गोलमेज सम्मेलन का? उद्घाटन किया था ब्रिटेन के सम्राट ने। कांग्रेस ने प, प, जो है पहले गोलमेज सम्मेलन ने में भाग नहीं लिया था। कांग्रेस ने पहले गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत छोड़ो आंदोलन के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस समय प्रधानमंत्री थे Churchill. Okay, question number fifteen, 1937 के चुनावों में कांग्रेस ने कितने प्रांतों में बहुमत प्राप्त किया? तो कांग्रेस ने पाँच प्रांतों में बहुमत प्राप्त किया था। ठीक है, मेजोरिटी जो है कांग्रेस ने पाँच प्रांतों में प्राप्त की थी 1937 के चुनावों में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित को सही कालानुक्रम में लगाइए। ठीक है, जो घटना पहले घटित हुई है वो सबसे पहले, फिर उसके बाद अगली घटना को। तो ऑप्शन इसमें जो पहली घटना है ए, वो है पूना पैक्ट, उसके बाद बी है सविनय अवज्ञा आंदोलन, और उसके बाद सी है वेवेल योजना, फिर डी है कैबिनेट मिशन योजना। तो इसका जो सही कालानुक्रम होगा वो होगा बी ए सी डी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है, यह कब हुआ था? 1930 में। इसके बाद आएगा ए पूना पैक्ट, ये पैक्ट कब हुआ? सितंबर 1932 ईस्वी में, सितंबर 1932 ईस्वी में हुआ है। और इसके बाद वेवेल योजना 1945 में आई थी। ठीक है, आ, सी उसके बाद होगा डी कैबिनेट मिशन योजना, और कैबिनेट मिशन भारत कब आया? 1946 ईस्वी में। ओके, तो इसका आंसर होगा B A C D. Question number seventeen, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विनियोग विधेयक का प्रावधान किया गया है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 114। ओके, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये और इंडियन पॉलिटी से प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर 18, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यों की विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 333। ओके, विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व का प्रावधान अनुच्छेद 333 में किया गया है। ओके, क्वेश्चन नंबर 19, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन के लिए लेख जारी करने को क्या कहा जाता है?
तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस प्रक्रिया को कहा जाता है परमादेश। क्या कहा जाता है? परमादेश। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किसी साधारण विधेयक पर लोक सभा में साधारण बहस किस चरण में होती है या किस स्तर पर होती है, यह भी इस तरीके से भी पूछ सकते हैं प्रश्न में। तो ये जो बहस होती है ये द्वितीय पाठन या द्वितीय चरण में होती है, ये हम कह सकते हैं। ठीक है, ओके। और इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं हम। विनियोग विधेयक आपको जो पता होना चाहिए, विनियोग विधेयक का जो प्रश्न इससे पहले आया था क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तो विनियोग विधेयक जो है वो लोकसभा द्वारा जो पारित अनुदान मांगे होती हैं और भारत की संचित निधि पर भारित जो व्यय होता है, भारत की संचित निधि पर भारित व्यय, ठीक है, उसको एक साथ जो है वो विनियोग विधेयक के रूप में लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हो गया, इसका आंसर हो गया द्वितीय पाठन, अर्थात द्वितीय चरण में साधारण विधेयक पर लोकसभा में साधारण बहस होती है। अगला प्रश्न देखते हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न है, किस संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद की सलाह को पुनर्विचार के लिए एक बार भेजने की शक्ति प्राप्त है? तो मंत्रिपरिषद की सलाह को या कैबिनेट की सलाह को पुनर्विचार के लिए जो भेजने की शक्ति है राष्ट्रपति की, वो चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जो है वो दी गई है। किस संविधान संशोधन? चवालीसवें संविधान संशोधन। और ये कब हुआ था, किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। ओके, तो फ्रेंड्स इस तरह से ये इक्कीस महत्वपूर्ण प्रश्न आज के वीडियो के पूरे हुए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो से लाभ होगा। यदि किसी प्रश्न के उत्तर में, आंसर में कोई त्रुटि हो तो आप कमेंट बॉक्स में सही आंसर बताएँ। ठीक है, और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। General studies, current affairs, bank exam से संबंधित वीडियो जैसे डेटा इंटरप्रिटेशन की वीडियो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की वीडियो और वन लाइनर क्विज अर्थात मॉक टेस्ट की वीडियो भी प्लेलिस्ट के माध्यम से चैनल पर उपलब्ध हैं, आप उनका लाभ उठा सकते हैं। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।